हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हमारे हाथ में है SERAKIND Bolus, आप देख सकते हो यह एक अच्छी कंपनी मैनकाइंड द्वारा बनाया गया है। दोस्तों इसका साल्ट Serratiopeptidase bolus है। इसका यूज हम अपने पशुओं में कहाँ कहाँ करते हैं मैं आज आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों कभी-कभी आपके पशु के गले के नीचे सूजन आ जाता है, मुख्य रूप में ऐसा एच एस, एच एस होता है, गला घोटू में होता है या फिर लीवर फ्लूक में होता है। लीवर फ्लूक में भी पशु के गर्दन के नीचे सूजन आ जाता है। कभी-कभी पशु के लोटे में पानी हो जाता है, वहाँ पे भी हम इसका यूज कर सकते हैं। जहाँ पे कभी-कभी आपने देखा होगा पशु को चोट लग जाती है, जोड़ों में सूजन आ जाता है, जोड़ों में पानी भर जाती है, जोड़ों में गांठ हो जाता है। मुख्य रूप से मैस्टाइटिस, आपने देखा होगा जहाँ पर मैस्टाइटिस पशु को होता है वहाँ पे पशु का अडर थन जिसे हम कहते हैं, अडर थन एक पत्थर जैसा कड़ा हो जाता है या फिर सूजन आ जाती है। कहीं पर भी शरीर में, जहाँ पर भी आपके पशु के शरीर में सूजन जैसी समस्या हो जाए, पानी जैसी समस्या हो जाए, घाव जैसी समस्या हो जाए, आप वहाँ पे इस SERAKIND Bolus का यूज करा सकते हो। दोस्तों कभी-कभी आपके पशु के यूट्रस में मेट्राइटिस हो जाता है। मेट्राइटिस का मतलब होता है पशु के गर्भाशय में सूजन आ जाती है, जिससे आपकी पशु गाभिन नहीं होती हैं, बार-बार रिपीट जैसी समस्या देखने को मिलती है। सूजन के कारण पशु के यूट्रस में गांठ जैसी समस्या हो जाती है, गांठ बन जाता है, वह गांठ खत्म नहीं होता है। वहाँ पे भी आप इस SERAKIND Bolus का यूज अपने पशु में करा सकते हो। दोस्तों इस बोलस की खास बात तो ये है, यह एक प्रेगनेंसी सेफ बोलस है। अगर आपकी पशु प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, अगर नॉन प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं। इसका आपके पशु के ऊपर किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है। उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ देते हैं, जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा आपके पशु के शरीर में घाव हो जाता है, घाव में कीड़े हो जाते हैं, उसके बाद वहाँ पे सूजन हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, वहाँ पे भी इसका यूज करा सकते हैं। यानी आपके पशुओं में कहीं भी किसी भी पार्ट में जहाँ पे सूजन जैसी समस्या हो, सूजन कम नहीं होता है, चाहे घाव हो गया, चाहे जोड़ों जोड़ के दर्द हो गया, यहाँ पे आप इस SERAKIND Bolus का यूज करा सकते हो। दोस्तों मेन रूप से सूजन और पानी का होना, यानी जहाँ पे आपके पशु को पानी हो जाता है, पानी भर जाता है या फिर सूजन आ जाता है, आप दो कंडीशन में आप इस SERAKIND Bolus का यूज अपने पशु में करा सकते हो। दोस्तों इसकी एमआरपी केवल पचास रुपये तक आपको दो बोलस मेडिकल स्टोर पर मिल जाएंगी। अगर आपकी बड़ी पशु है तो दो बोलस एक साथ, अगर छोटी पशु है तो एक बोलस देंगे, और भेड़ बकरियों में हम इसका पच्चीस परसेंट देंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।